Welcome back friends, ये हमारी video number 63 class 12 computer science with Python series के लिए। और हम डिस्कस कर रहे थे चैप्टर नंबर टू फंक्शंस को। और इस वीडियो में हम यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं फंक्शन से रिलेटेड। तो सभी क्वेश्चंस को हम यहाँ पे प्रैक्टिकली करेंगे, यानी कि इनका प्रोग्राम हम यहाँ पे लिखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि अगर हमको एक लिस्ट दी हुई है तो उस लिस्ट के सभी जो एलिमेंट्स हैं अगर इंटीजर टाइप हैं तो उन सबका सम हम किस तरीके से कैलकुलेट करके एक फंक्शन से रिटर्न करते हैं। तो पहला प्रोग्राम हमारा होगा sum of sum of all elements of a given list। तो देखिए लिस्ट हमको यहाँ पे दी हुई है। फॉर एग्जांपल एक लिस्ट मुझे यहाँ पे दे दी और इसमें कुछ एलिमेंट मैं दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल 34, 45 है, 12 है एंड then 78 है। तो इन सभी जितने भी हमारे इसके अंदर एलिमेंट हैं इन सभी को हमने एडअप करना है। तो इसके लिए मैं एक फंक्शन यहाँ पे क्रिएट करता हूँ, फॉर एग्जांपल डेफ सम नाम से। अब देखिए जब इस लिस्ट को हम यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे तो यहाँ पे एक वेरिएबल हम लेंगे जो कि आपका इस लिस्ट को एक्सेप्ट करेगा। तो मान लीजिए एस नाम से मैं एक लिस्ट यहाँ पे ले लेता हूँ, यानी कि एक वेरिएबल है जो सिंपली इस जो जब इस फंक्शन को हम कॉल करेंगे तो एस नाम के वेरिएबल में ही ये पूरी की पूरी लिस्ट यहाँ पे स्टोर होगी। एंड then हमको सम निकालना है तो एक वेरिएबल हम ले लेते हैं जिसको हम इनिशियलाइज करेंगे आपका ज़ीरो के साथ। एंड then हम इसको एक लूप में रन करेंगे। तो आपका इटरेटिव स्टेटमेंट जो होते हैं, लूपिंग स्टेटमेंट, वो सभी सीक्वेंस के साथ सपोर्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फॉर एक्स इन एस। तो यहाँ पे एक्स के अंदर सबसे पहले वैल्यू आएगी आपका 34, then 45, then 67 and then 12, then 78। तो सिंपली हमने सम यहाँ पे करना है, तो sum equals to sum plus simply जो x की वैल्यू है। आप इसको sum equals to sum plus x भी लिख सकते हैं, या सिंपली अगर आप इसको sum plus equals to x लिखेंगे तो भी आपका जो सम है वो सेम तरीके से मिलेगा, क्योंकि ये शॉर्ट हैंड तरीका होता है। तो यहाँ पे सम आने के बाद अब हमको सिंपली यहाँ से रिटर्न कर देना है जो आपका सम यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया है। एंड then ये हमारी लिस्ट हो गई और इस लिस्ट को अब हम यहाँ पे पास ऑन करेंगे, यानी कि इस फंक्शन को हम कॉल करेंगे और इस लिस्ट को उसमें हम पास यहाँ पे कर देंगे। तो पास होने के बाद जो इसका रिजल्ट आया है तो उसको आप चाहें तो एक वेरिएबल में रख के स्टोर कर सकते हैं या डायरेक्टली आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सम ऑफ एलिमेंट्स, जो हमारा सम है यहाँ पे एलिमेंट्स का इज़, तो यह आएगा आपका इस फंक्शन को कॉलिंग करने के बाद। तो देखिए सिंपल सा हमारा कोड यहाँ पे कंप्लीट हो गया। तो इसको मैं यहाँ पे रन करके दिखाता हूँ। तो देखिए टू टू थर्टी सिक्स हमको यहाँ पे इसका सम मिला है। तो ये तो हमारा पहला यहाँ पे प्रोग्राम था। तो दूसरा अब हम यहाँ पे एक प्रोग्राम और यहाँ पे बनाएंगे जिसमें हमारे हम हमको देखिए जितनी भी एक हमको एक लिस्ट दी हुई है और इस लिस्ट के अंदर जितने भी हमारे इवन नंबर्स हैं उनकी हमने अलग से एक लिस्ट बनानी है। यानी पे यानी कि हम यहाँ पे चाहते हैं कि एक लिस्ट हमको मिले जिसमें इवन नंबर्स केवल हों, यानी कि थर्टी फोर हो, देन हमारा ट्वेल्व हो। तो इस तरीके से एक लिस्ट हमने जनरेट करनी है। तो यहाँ पे मैं क्वेश्चन को चेंज कर देता हूँ और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है Create create a new list of even numbers from a given list. तो सिंपल सा हमारा प्रोग्राम यहाँ पे होगा। तो इसके लिए भी सबसे पहले मैं डेफ कीवर्ड की मदद से यहाँ पे इवन नाम से एक फंक्शन बना लेता हूँ या इवन लिस्ट नाम से मैं एक फंक्शन बना लेता हूँ। देन मैं इस लिस्ट को यहाँ पे एक्सेप्ट करूँगा एक लिस्ट नाम के वेरिएबल में। अब देखिए मुझे यहाँ पे एक नई लिस्ट क्रिएट करनी है, तो नई लिस्ट क्रिएट करने के लिए एक एम्प्टी लिस्ट की हमको यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। तो एम्प्टी लिस्ट मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, आप किसी भी नाम से इसको वेरिएबल को ले सकते हैं और लिस्ट आप बना सकते हैं या तो लिस्ट फंक्शन की मदद से या डायरेक्टली अगर आप यहाँ पे बिग ब्रैकेट देते हैं तब भी एक एम्प्टी लिस्ट हमारी क्रिएट हो जाती है। देन हम क्या करेंगे, हम सिंपली ट्रेवर्सिंग यहाँ पे करेंगे, यानी कि हर एक एलिमेंट के पास हम जाएंगे। तो फॉर एक्स इन एस अगर मैं लिखता हूँ तो एक्स के अंदर हर बार आपका एक नया एलिमेंट आएगा, यानी कि सबसे पहले 34, देन 45, देन 67। तो इस एलिमेंट को हमने चेक करना है कि ये इवन तो नहीं है। तो इफ़ अगर x जो होता है और इसका रिमाइंडर अगर हम निकालते हैं 2 से और अगर हमको 0 मिलता है तो सिंपली ये एलिमेंट हमारा इवन होगा। तो इवन होते ही हमारी जो एम्प्टी लिस्ट यहाँ है इसमें हम अपेंड कर देंगे इस वैल्यू को, यानी कि सिंपली x को। तो इसके अलावा अगर आप एल्स यहाँ पे चलाएं तो जो ऑड नंबर है उसकी भी हमको एक लिस्ट यहाँ पे मिल जाएगी। एंड देन फाइनली हमसे हमने यहाँ से रिटर्न करना है इस एम्प्टी लिस्ट को। तो अभी एम्प्टी नहीं रहेगी, इसके अंदर कुछ डेटा हमने यहाँ पे दे दिया है। एंड देन सिंपली इस फंक्शन को हम कॉल करेंगे, यानी कि इवन लिस्ट। एंड देन आप इसको चाहें तो डायरेक्टली प्रिंट भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको डायरेक्टली प्रिंट यहाँ पे कर देता हूँ। तो देखिए सिंपल सा है, हमारे बेसिक से प्रोग्राम यहाँ पे बनाने होते हैं आपने फंक्शन के अंदर। Missing one required positional argument. तो देखिए ये कह रहा है कि एक पोजिशनल आर्ग्यूमेंट यहाँ पे मिसिंग है क्योंकि मैंने लिस्ट को सिंपली यहाँ से पास ऑन नहीं किया है। तो देखिए लिस्ट हमने पास ऑन कर दी और जो इसके इवन नंबर्स वाली हमारी नई लिस्ट बनी है वो हमको यहाँ पे रिजल्ट में मिली है। तो ये सेकंड प्रोग्राम हमारा था। तो थर्ड प्रोग्राम अब यहाँ पे हम बनाते हैं स्ट्रिंग से रिलेटेड। तो सिंपली हम एक प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें कि एक फंक्शन हमको बनाना है जिसमें कि एक गिवन स्ट्रिंग के अंदर आ, जितने भी हमारे लोअर केस या अपर केस करेक्टर्स हैं उनको हमने रीड करना है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि count total number of lower case and upper case characters in an given string. तो ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है। तो इसके लिए भी हमको एक सबसे पहले एक स्ट्रिंग लेनी है। तो मान लीजिए मैंने s इक्वल्स टू एक स्ट्रिंग यहाँ पे ले ली, यानी इसमें मैं लिख देता हूँ Python is a, चलो अपर केस भी हमें चाहिए, Python is a great programming लैंग्वेज। तो सिंपली हमने एक स्ट्रिंग यहाँ पे ले ली। अब इस स्ट्रिंग के अंदर कितने अपर केस है और कितने लोअर केस हैं ये हमको यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो देखिए इसके लिए हम एक फंक्शन यहाँ पे बनाएंगे। फॉर एग्जांपल फंक्शन का नाम मैं लिख देता हूँ आपका फाइंड नाम से, और इसके अंदर हमने इस स्ट्रिंग को यहाँ से पास ऑन कर दिया। देन डेफ कीवर्ड की मदद से हमने फंक्शन बनाना है फाइंड नाम से, और जो स्ट्रिंग हमारे पास है चलिए इसको मैं यहाँ पे आपका एच नाम से ले लेता हूँ। आप किसी भी नाम से वेरिएबल यहाँ पे ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे भी सेम है, हमारी जो स्ट्रिंग है इसके हर एक एलिमेंट पे हम यहाँ पे चेक करेंगे। तो सबसे पहले मैं एक लूप यहाँ पे रन करता हूँ फॉर एक्स इन एच। तो यहाँ पे देखिए h के अंदर जो स्ट्रिंग आई है, यानी कि x के अंदर सबसे पहले p आएगा, then y, then t, then h, then o and इस तरीके से पूरी स्ट्रिंग आएगी। तो चेकिंग के लिए सिंपली हमारे जो चेकिंग के यहाँ पे इनबिल्ट फंक्शंस होते हैं स्ट्रिंग के, उनको हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे देखिए अगर हमको लोअर केस और अपर केस फाइंड आउट करना है तो मैं दो वेरिएबल यहाँ पे ले लेता हूँ। For example lower case equals to zero and upper case equals to zero. तो दो वेरिएबल आपने इनिशियलाइज करने हैं and then simply x dot is upper. तो देखिए x के अंदर आपका एक करेक्टर आएगा, यानी कि सबसे पहले p then y, तो हर एक करेक्टर को हम चेक कर रहे हैं। तो अगर आपका यहाँ पे x जो है इज अपर होता है, साथ में कंडीशन भी हम देंगे, यानी कि if x dot is upper, अगर ये अपर होगा तो सिंपली जो अपर केस है यानी कि एल सी, तो इसमें हम प्लस वन यहाँ पे करेंगे। तो प्लस इक्वल्स टू वन भी आप कर सकते हैं या L C equals to L C plus one भी आप कर सकते हैं। और ऐसे ही एलिफ के अंदर x डॉट अगर ये इज़ लोअर है तो सिंपली हम यहाँ पे जो हमारा लोअर वाला है you see यानी कि लोअर केस, सॉरी एक लोअर केस मैंने उल्टा यहाँ पे कर दिया, तो अपर केस का जो वेरिएबल है उसको हम you see से डिक्लेयर करते हैं एंड लोअर केस को हम एल सी से यहाँ पे दिखाते हैं, इक्वल्स टू वन। और अगर कोई और यहाँ पे करेक्टर होता है, नंबर हो या सिंपली स्पेस हो, तो इसके लिए सिंपली हम यहाँ पे पास का यूज़ कर सकते हैं। एंड देन सिंपली हम यहीं पे प्रिंट कर देंगे कि हमारे जो अपर केस हैं, अपर केस इज़ सिंपली आपका यहाँ पे आ जाएगा यूसी के अंदर, एंड आपका जो लोअर केस है उसको भी हम प्रिंट कर देते हैं, यानी कि आपका लोअर केस इज़ जो आपका लोअर केस है वो आएगा आपका एलसी के अंदर, यानी कि लोअर केस के अंदर। तो देखिए सिंपल सा हमारा प्रोग्राम था, इसको रन करके अब हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो देखिए अपर केस केवल फोर है एंड रिमेनिंग जितने भी हमने दिए हैं वो हमारे लोअर केस के अंदर हैं। तो ये सिंपल से हमने यहाँ पे कुछ प्रोग्राम यहाँ पे क्रिएट किए। तो चलिए एक प्रोग्राम और हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं जिसमें कि एक गिवन स्ट्रिंग को सिंपली हमने रिवर्स ऑर्डर में यहाँ पे आपका रिटर्न करवाना है, यानी कि एक नई स्ट्रिंग हम बनाएं और जो Python is a great programming language है तो इसका रिवर्स हमें मिले, यानी कि सबसे पहले ई जी यू इस तरीके से ये पूरा रिवर्स में और पूरी स्ट्रिंग हमको यहाँ पे रिवर्स में ये रिटर्न करके दे।
तो देखिए हमने यहाँ पे फंक्शन जो बनाया बनाया है तो फंक्शन में यहाँ पे ले लेता हूँ रिवर्स एस टी आर यानी कि रिवर्स स्ट्रिंग हमको यहाँ पे चाहिए और जो भी इससे आएगा उसको सिंपली हम यहाँ पे प्रिंट कर देते हैं। तो इसको हम सिंपली यहाँ पे प्रिंट भी कर देते हैं और स्ट्रिंग भी हमने दे दी। एंड then यहाँ पे क्वेश्चन चेंज कर देता हूँ, हमारा रिवर्स के लिए हमने क्वेश्चन क्रिएट करना है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आपका इसके अंदर reverse of a given string, एक स्ट्रिंग का रिवर्स हमने यहाँ पे बनाना है। तो डेफ देन फंक्शन का नाम हमने यहाँ पे बनाया है रिवर्स एस टी आर और यहाँ पे इस स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करने के लिए आप कोई भी वेरिएबल ले सकते हैं। देखिए आप चाहें तो सेम वेरिएबल भी यहाँ पे ले सकते हैं जो हमने वेरिएबल एस लिया है, बस दोनों ही यहाँ पे डिफरेंट होंगे क्योंकि एक आपका लोकल वेरिएबल होगा, एक ग्लोबल वेरिएबल। जैसे यहाँ पे एस जो है ये ग्लोबल वेरिएबल है और इस फंक्शन के अंदर भी अगर मैं एस लेता हूँ तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ये हमारा जो होगा लोकल वेरिएबल होगा। तो रिवर्स स्ट्रिंग बनाने के लिए सबसे पहले रिवर्स स्ट्रिंग एक वेरिएबल मैं यहाँ पे ले लेता हूँ जिसमें स्टार्टिंग में कोई भी स्ट्रिंग नहीं है, एक आपका रिवर्स यहाँ पे है, यानी कि एक एम्प्टी स्ट्रिंग हमने ली और इसी में हम हर एक करेक्टर को यहाँ पे एडअप करते हुए जाएंगे। तो इसके बाद यहाँ पे सबसे पहले तो इसका जो यहाँ पे लेंथ है उसको मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ, यानी कि लेंथ ऑफ स्ट्रिंग जो इसकी एक्चुअल लेंथ हमारी है। एंड लेंथ के बाद देखिए जो भी इसकी लेंथ होगी, मान लेते हैं ये जो हमारी स्ट्रिंग है इसकी लेंथ आपकी लगभग यहाँ पे 30 है, तो 30 यहाँ पे टोटल साइज आएगा। लेकिन अगर हम इंडेक्सिंग की बात करें तो इंडेक्स नंबर एक कम यहाँ पे होगा, यानी कि आखिरी जो एलिमेंट यहाँ पे होगा ये ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन पे होता है। तो लेंथ हमने कैलकुलेट करी और अब हम यहाँ पे एक लूप चलाएंगे कि वाइल जब तक आपका जो यहाँ पे इंडेक्स है ये आपका ग्रेटर देन होता है ज़ीरो के, तब तक हम चाहते हैं कि लूप हमारा रन करे। जीरो से ग्रेटर यानी कि क्योंकि हम रिवर्स में आ रहे हैं, यानी कि 29, 28, 27, अगर इस स्ट्रिंग की लेंथ हम यहाँ पे 30 माने तो इस तरीके से हम रिवर्स में आएंगे। तो हम चाहते हैं कि हमारा जो लूप है वो जब तक जीरो से ग्रेटर होता है तब तक ये लूप हमारा चलता यहाँ पे रहे। एंड देन सिंपली हमारी जो रिवर्स स्ट्रिंग है इसमें हम रिवर्स स्ट्रिंग यानी कि ऑलरेडी जो है वो भी आता रहे, प्लस जो हमारी यहाँ पे स्ट्रिंग है यानी कि एस, तो इसका जो इंडेक्स है उसको हम यहाँ पे इसके अंदर असाइन करेंगे। तो इंडेक्स माइनस वन आपने करना है क्योंकि एक एक्स्ट्रा हमारे पास यहाँ पे है। एंड देन हम यहाँ पे सिंपली जो इंडेक्स हमारा है उसको एक एक उसमें हम डिक्रीमेंट यहाँ पे कर देंगे, यानी कि index equals to index minus one. तो इस तरीके से सबसे पहले लास्ट में ई यहाँ पे आएगा, लास्ट जो हमारा इंडेक्स है तो ई आपका इसमें ऐड होगा, देन आपका जी ऐड होगा, देन यू, क्योंकि हमने प्लस ऑपरेटर यहाँ पे यूज़ किया है जिसको हम सिंपली कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर भी कहते हैं। जब हम स्ट्रिंग के साथ इसको यूज़ करते हैं तो सिंपली सभी हमारे इसके अंदर एडअप होंगे। एंड फाइनली इस लूप के बाहर से हम यहाँ पे रिटर्न कर देंगे रिवर्स स्ट्रिंग को। तो सिंपल सा हमारा कोड है, चलिए इसको हम रन करके अब यहाँ पे देख लेते हैं।
तो देखिए Python is a, तो ये रिवर्स ऑर्डर में हमारी पूरी की पूरी स्ट्रिंग जो है यहाँ पे प्रिंट हो गई। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से आप किसी भी वेरिएबल को फाइल के अंदर आपका सॉरी आप फंक्शन के अंदर सेंड करते हैं और वैल्यू अगर रिटर्न करनी हो तो हम रिटर्न किस तरीके से कर सकते हैं। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर भी कंप्लीट होता है। I hope आपने कुछ क्वेश्चंस और भी प्रैक्टिस आपने करने हैं, तब आपका एक चैप्टर जो है कम्प्लीटली तैयार होगा। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर 63। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो नंबर 64, जहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 3 फाइल हैंडलिंग को, वीडियो नंबर 64।